आपके पास poco x6 है, x6 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप alarm की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए क्लॉक का ऑप्शन आएगा, क्लॉक पे क्लिक कर लेंगे। क्लॉक आपकी कुछ इस टाइप से या फिर इस टाइप से कैसे भी ओपन होगी तो आप alarm के सेक्शन पे चले जाएंगे, प्लस के ऑप्शन पे जाएंगे नया alarm सेट करने के लिए। यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर लेंगे कितने बजे का alarm चाहिए आपको, तो जैसे छः बजे का चाहिए या पाँच बजे का, या आप देख लेंगे। पाँच बजे का कर दिया। ए एम पी एम देख लेंगे, मॉर्निंग का ए एम, इवनिंग का पी एम होता है। मैंने मॉर्निंग का कर दिया। ringtone के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे अलग-अलग ringtone की कैटेगरीज मिल जाती हैं। अगर इनमें से समझ आ रहा है तो सेलेक्ट करके बैक कर लेना है, सेट हो चुका है। लेकिन अगर आपको कस्टम करना है तो ऑल ringtone पे जाके आप अपना पसंद का लगा सकते हैं। अगर आपने डाउनलोड कर रखा है लोकल पे जाके, ओके, ये ऐड ऑन हो जाएगा और नाम पढ़ लेंगे, अप्लाई कर देंगे तो ये अप्लाइड हो गया है, अलाउ कर देंगे तो ringtone आपका चेंज हो गया है। और रिपीट पे क्लिक कर लेंगे। अगर आपको डेली रिपीट करना है तो ऑन कर देंगे तो ये डेली बजेगा। मंडे टू फ्राइडे करना है तो इसको ऑन कर लेंगे, संडे को नहीं बजेगा और सैटरडे को। अगर कस्टम कर देंगे तो ये डे आ जाएंगे, तो यहाँ पे डे सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस दिन आपको नहीं चाहिए उस दिन आप बंद कर देंगे, जिस दिन चाहिए उनको चेक मार्क करके ओके कर देंगे, बैक कर लेंगे। वाइब्रेशन चाहिए तो ऑन कर देंगे। अब इस पे लेबल का ऑप्शन आ जाता है। लेबल वो होता है जैसे कि रिमाइंडर एक तरह से, जैसे कि आपको इस टाइम पे क्या करना होता है, दवाई खानी होती है, मॉर्निंग वॉक पे जाना है, क्या करना होता है वो लिख देंगे। सेट पे क्लिक करके चेक मार्क पे क्लिक कर दिया तो बेस्ट ऑप्शन है, आप ऐसे करके यूज़ कर लेंगे इसको। बंद करना है तो कई लोग बंद करने में प्रॉब्लम कर, करते हैं। बंद करने पे दो ऑप्शन है, एक तो टर्न ऑफ वंस, मतलब सिर्फ कल कल के लिए, तो आप ऊपर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे तो सिर्फ कल नहीं बजेगा, बाकी दोबारा से ऑन हो जाएगा। लेकिन हमेशा के लिए बंद करना है किसी को तो नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे तो हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। अभी मैं ऑन कर देती हूँ, कुछ एडिशनल सेटिंग बाकी है। थ्री डॉट पे जाके सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे ये कुछ जनरल सेटिंग्स आ गई, जैसे alarm का ringtone यहाँ से वापस से चेंज कर सकते हैं। ये टाइमर हो गया, और ringtone का volume जो आपका ओके, ringtone जो बचेगा वो। ऑटो साइलेंस कितने मिनट बाद ऑटोमेटिकली साइलेंस होना चाहिए, एक मिनट बाद। एडिशनल alarm सेटिंग में ये आप ऑन कर देंगे, शटडाउन alarm ऑन रखेंगे और इसके बाद यहाँ पे इसको ऑन रखना है, इसे भी ऑन रखना है। इसके बाद यहाँ पे snooze कितनी देर देर कितने मिनट बाद होना चाहिए, हर पाँच मिनट में या दस मिनट में, दस मिनट में, दो बार या तीन बार, दो बार, ओके। और volume बटन से डिसमिस के ऑप्शन को यूज़ कर लेंगे, बैक कर लेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे ringtone सॉरी alarm की सेटिंग कर सकते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।